Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं अंडे की बिल्कुल न्यू रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। चूल्हे पे पैन रखेंगे, जब पैन गर्म हो जाएगा तब उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल और गैस का फ्लेम लो रखेंगे और उसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच पचफोरन, एक हरी मिर्च इस तरह से कटी हुई, और लो फ्लेम पर ही पचफोरन और हरी मिर्च को हल्का सा भून लेंगे। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर प्याज को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज फ्राई हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे दो टमाटर पीसा हुआ, दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन सारे मसालों को लो फ्लेम पर ही इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे और भूनेंगे पाँच मिनट तक। तो फ्रेंड्स, लगातार इस तरह से मसालों को चलाते रहें, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो लो फ्लेम पर ही हम लोग मसालों को भूनेंगे जब तक कि मसाले अच्छी तरह से भुन न जाएं। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। तो अब हम मसालों को पैन में ही इस तरह से देखिए चारों तरफ फैला करके एक लेयर बना लेंगे। तो देखिए मसालों को हम अच्छे से फैला लिए हैं। अब उसमें एक एक अंडा तोड़ करके इस तरह से मसालों के ऊपर रखेंगे। तो दूसरा अंडा भी तोड़ेंगे। तो इसी तरह से बाकी का भी अंडा तोड़ लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं चार अंडे का बना रही हूँ, आप चाहे तो अंडा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ढक करके तीन मिनट तक पकने देंगे लो फ्लेम पर ही। तीन मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए अंडे पक चुके हैं। अब इसको हम लोग पलट देते हैं। तो इस तरह से एक एक करके अंडों को पलट दें। तो देखिए सारे अंडों को हम पलट दिए हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक छोटी कटोरी पानी।
तो पानी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फ्रेंड्स, इस तरह से बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगेगा और सबको बहुत ही ज़्यादा ये रेसिपी पसंद आएगी। तो इस तरह से ट्राई ज़रूर करें। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक को मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम हम लोग एकदम लो कर देंगे और ढक्कन लगा करके पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएँगे और उसमें ऐड करेंगे दो चम्मच हरी धनिया बारीक कटी हुई। तो इस तरह से ऊपर से धनिया की पत्ती को डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे धनिया के पत्ती को। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बनाए खिलाएं, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और सबको ही बहुत ही ज़्यादा आपका तारीफ़ करेगा। तो इस तरह से एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स देखिए ग्रेवी भी कितने अच्छे से गाढ़ी हो गई है। तो अब हम लोग गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे अंडे की न्यू रेसिपी रेडी है। आप इसको रोटी से खाइए, चावल से या फिर पुलाव से, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।